आनंद विग्रह अनादिर आदिर गोविंदा सर्व कारण कारण गोविंद सब कारणों की कारण है वो परम इश्वर परमिश्वर कृष्ण भगवान को कहा है इश्वर परमह कृष्ण परम इश्वर जो है वो कृष्ण है लेकिन जैसे कि भगवान स्री कृष्ण कहते हैं कि बत्या माम अभी जाना थी यावान्यस चास्मी ततुता ततो माम ततो तो ग्यात्वा विश्टे तदनंतरम हे अर्जुन मुझे एक मात्र भक्ती से जाना जा सकता है सबसे उची प्रेम सगाई बिना प्रेम रीजय नहीं नटवर अनन्द किशोर प्रेम ही एक ऐसी वस्तु एक ऐसी कला है जो भगवान तक को प्रसंद करती है भगवान को अपनी वश में किया ये शोदा माने ओखली मूसल से बांदिया श्री कृष्ण को कि यह सब क्या था यह भक्ति थी यह प्रेम था प्रेम के वश अर्जुन रथा क्यों बूल गयो ठकरा ठकुराई जूटे फल सब रीगे खाए ऐसी प्रीत निभाई दुरियो धन को मेवा त्यागयो साग विदुर खर खाई सबसे उची प्रेम सगाई प्रेम के वशीवूत सारा विश्व हो जाता है अखिल ब्रह्मांट स्वयम परमीश्वर प्रेम के वशीवूत हो जाते हैं प्रेम एक मात्र कला है जिससे भगवान आकर्शित होते हैं उनका स्वरूप प्रेम स्वरूप है सत्थ स्वरूप है क्षमा स्वरूप है ज्यान स्वरूप है उनका शिरी विग्र है सत्चिदा आनंद है जैसे आत्मा हम सब आत्मा स्वरूप से सत्चिद आनंद है चिद्यानि बुद्धीमान, बिलिस्फुल, इटर्नल, सत्थ, यानि आध्यात्मिक, अजरमर, कभी नष्ट नहीं होते हैं, सत्थ चिद आनंद, बिलिस्फुल, और चिद ज्ञान स्वरूपा, आनंद स्वरूपा, सचिद आनंद आत्मा, कभी नष्ट नहीं होती, सदेव ताजा बनी रहती हैं, ऐसे ही भगवायन स्री कृष्ण का शिरी विग्र है, यानि शरीर, सचिद आनंद है, हमारा शरीर सचिद आनंद नहीं है, हमारा शरीर कप पित्त वायू के आधार पर खड़ा है, पस ब्लड बॉंस का एक भैग है, इसकी आयू है, इसमें विकार आते हैं, विकार युक्त होता है, पैदा होता है, बढ़ता है, फैलता है, सुकुरता है, बीमारी आती हैं, बढ़ा पाता है, मर जाता है, चूड जाता है, बिखर जाता है, सच्चिदानंद शरीर के अंदर ये चीज नहीं है सच्चिदानंद ववान स्री कृष्ण को सच्चिदानंद शरीर स्वरूपा कहा है सच्चिदानंद रूपाय कृष्णाया कलिष्टा कारिने नमो वेदांत वेदाया हे श्री कृष्ण सारे वेदों से और वेदान से आप जाने गए हैं आपको मैं प्रणाम करता हूँ गुरुए बुद्धी साक्षने और गुरुजी ने भी इसकी साक्षी दिया है कि कृष्ण वगवान परमपिता परमीश्वर है औरिजिनल है सभी कारणों के कारण है He is the source of nirakar svaroop He is the cause of material world, He is the cause of spiritual world He is a Shamsundra Naviyova Namcha Advaitam, nobody is equal to Him Advaitam वह एक मातृत स्वयम, एक मातर स्वयम Sree Krishna जिस रूप के, जिस शक्ती के सड़ आश्वर्य प्रधान अवस्था में जिनके पास है शक्तिवान है, परम शक्तिवान परम इ्यानवान है करम वेराग्यवान है परम बुधीमान है परम रूप वान है इस प्रकार से भगवान की सड़ एश्वरिये परमकीर्तिवान हैं ये सड़ एश्वरिये यानि छे ओपुलेंस six full of six ओपुलेंस only भगवान स्री कृष्ण के पास हैं सड़ एश्वरिये युक्त कहा है भगवान को और सभी कारणों के कारण कहा है बह्माननी सोयम गीता में अलग अलग जये पर बोला है अपनी पैचांदी है ब्रह्मनोही पृतिष्ठाम ब्रह्मन कहते हैं ब्रह्मय जोतिगो उसका वरणन इसी सलोग में है पूरी डिटेंटियल में ब्रह्मनोही पृतिष्ठाम जो ब्रह्म जोती शाश्वत है, सुख का बंडार है, अव्य है, धर्म स्वरूपा है, अनंत सूर्यों जैसा प्रकाश है, वे ब्रह्म जोती का बेश, यानि आदार मैं हूँ, I am the base of ब्रह्म जोती, ब्रह्म नोई प्रतिष्टा आःम, I am the foundation, stone of ब्रह्म जोती, I am the root of ब्रह्म जोती, इश्वरह पर्मह कृष्ण, सच्चिदानंद रूपाय, अनादिर आदिर गोविंदह, सर्वकारण कारण, भवान ने यहाँ, स्वेम अपनी मुख से कहा है, हे अर्जु, यह मूर्ख लो, यह मूर्चित लो, जो unconsciously अपनी जीवन को जीते हैं, वो मुझे नहीं जानते कि मैं कौन हूँ, मूर्चित आदमी कैसे जानेगा, वो कैसे पहचानेगा, वो अपने आपको नहीं पहचानता, अपनी आजपासवालों को नहीं पहचानता, दूसरे भी जीव हैं, उसको यह आभास भी नहीं होता, संसार में यह तो सब घटना घट रही हैं, इस्पेशली इस समय पर आकर, कल जुक कहो, या विनाश जुक कहो, कुछ भी कहो, क्योंकि मैं मनुश्य के शरीर, मेरे, मेरे शरीर मनुश्य का शरीर जैसा है, जिसे मनुश्य के दस उंगलियां हातों में, दस पाऊं में सुन्दर नीत रहें, सुन्दर शरीर है सुन्दर नासिका है सुन्दर होट है सेम डिक्टो कौफी मनुष्य है ये भगवान की कृपा है मनुष्य के उपर अपना जैसा स्वरूप मनुष्य को दिया है अवजानन्ती माम मूढा मानुसिं तनुम आसकतम परम भावम एजानन्तो मम भूत महेश्वरम ये मुर्शित लोग अनकॉंशिस लोग जो मुझसे नफरत करते है मुझे नहीं स्विकारते जैसा मैं हूँ वो मुझे नहीं जानते ना वो कभी मेरी भक्ती में आते ना मेरे संपर्क में आते ना मुझे जाननी की चेश्टा करते ना मेरे भक्तों के करिब बैठते ना कोई गीता, शास्त्र, रामायन, उपनिशद, वेद इन में उनकी रुची है अवजाननती इमाम मूढ हा ये मूर्चित लो अनकॉंशियस सॉसाइटी दे कैननाट अन्डिस्टेंड हूँ आई है सोची जरा, कितने लोग संसार में भग्वान को जानते हैं और जान करके भग्वान की और जाने की चेश्टा करते हैं कितने लोग, लोगों फुर्शत ही नहीं है जानने की जरूरत ही नहीं है ये मेरा अन्भव है मैं ये शहर न्यूवार्क में रह रहा हूँ 10-12 साल से लेकिन मैंनों बीच जाते कोई एक ब्यक्तिवी तो आके कोई सत्संग की बात नहीं करता कोई नजदी गाता तो इतने बोलता है कहां के रहने वाले हो भारत में यहां कहां रहते हो ग्रीन कार्ड बन गया क्या अच्छा फिर मिलेंगे बस इससे ज़्यादा कोई बहुत और बात छेड़ भी दी जाए तो वो घड़ी देखने लगते हैं कि टाइम हो गया नजदे क्या कर रहे हैं क्या कमा रहे हैं अव्यानंती माम उमुढ़ाव यह मूर्चित लोग मुझे नहीं जानते हैं अर्जुन unconsciously अपनी जेवन को जीते हैं there are things like public people unconscious rare people unconscious or very very rare super conscious but supreme conscious a purest dear of Lord Krishna can achieve उसके पास परम consciousness होती है तभी वो परम consciousness परमीश्वर के पास बैठने का अधिकारी बनता है बगवान कहते हैं परम भाव मेरे वो परम भाव को नहीं जानते हैं मेरी supreme consciousness को नहीं जानते हैं और मेरा भूत मेरा शरीर अपना जैसा समझते हैं कि ये भी मनुष्य हम भी मनुष्य क्या भेद है हम में और इन में नहीं भेद consciousness का special है शरी विग्रह का भेद है भगवान के तेंग ममभूत महेश्वर मेरा शरी विग्रह है ये महाईश्वर का शरी विग्रह है महाईश्वर का शरीर है they don't know it and my consciousness मेरी भावना परम है वो परमिश्वर के पास ही परम भावना होती है supreme consciousness तो unconscious आदमी जो जीवन को जी रहा है blindly अंदेरे में भटक रहा है तमोगुन रजोगुनों में विस्की बियर पी रहा है जनवर चबा रहा है कुछल कुछ जूप चोरी बेमानी दोका बाजी वैमनिश्वता में लगा हुआ है रिसवत खोरी में लगा हुआ है उलजा हुआ है संसार में पागलों की तरह दलडल में फसा हुआ है वह है भक्ति कैसे उस पर्म भावना को पहचाने उसको पहचानने के लिए तो सादन बतलाया बगवान ने भक्तिय अमाम अभी जाना दी Only by rendering service unto my lotus feet Loving service unto my lotus feet One can understand me no any other way कोई दूसरा मार्ग नहीं है मुझे जानने का मुझे जानना तो मेरे नज़दी का ये मेरे पास बैठिये मुझे से बात कीजे मुझे कुछ आदान प्रदान कीजे कुछ पस्पम पत्रम फलम तोयम कुछ आदान प्रदान कीजे मैं आपको कुछ दू आप मुझे कुछ दीजिए तब देरे देरे हमारा रिष्टा आगे बढ़ेगा हम दोनों मित्र स्वरूपा हो जाएंगे, मित्र बन जाएंगे जिसे अर्जुन मेरा मित्र है, उदाव मेरा मित्र है मित्र स्वरूप जबाब हो जाएंगे तो पूर्ण रूप से मुझे जान जाएंगे यहां कर कि यदि मेरे अच्छे दास भी आप है अच्छे सेवा में लगे हुए हैं पून रूप से सत परतिशत मेरी मुझे परसंद करने के लिए लगे हुए हैं तो भी मुझे पहचान जाएंगे कि मैं कौन हूँ सरदाही भगवान की सेवा करने से प्रगट होती है इरदय में सरदा के बिना कुछ नहीं मिलता सरदावा लगते ज्ञानम अउली सरदाल उव्यक्तियों के इरदय में ज्ञान प्रगट होता है तत्व ज्ञान उस तत्व ज्ञान से उस परम शक्ति को पहचाना जा सकता है और कोई मार्ग तो नहीं है या है भगवान ने तो कहा है और कोई मार्ग नहीं है भक्त्या माम अभी जाना थी यावन्यस चास्टमी तत्व ता तत्व से मुझे एक भक्ती से जाना जा सकता है और जो मुझे तत्व से जान लेता है तत्व माम तत्व तो ग्यात्वा विश्टे तदनंत्रम फिर उसमें वो मेरे नजदिक आ जाता है मेरी जैसी भावना मेरी जैसी डिवाइन नेचर उसके हिर्दे में होती है वो मेरे दाम का वासी होता है भगवान की डिवाइन नेचर हमारे पास शारीरिक नेचर है शारीरिक प्रकरती हम सोचते हैं हम इशरीर है यह मेरे बेटे हैं मेरे संतान हैं मेरे पत्नी हैं मेरे माता पिता हैं मेरे देश्वासी हैं यह शारीरिक जान पहचान है यह हिंदू है यह कृष्चन है यह बुद्धिष्ट है तो इन शारीरिक पहचानों में हम भेद बुद्धी बनी रहती है सदेव इसमें वैवनिश्टा पनपती है इर्शा पनपती है ग्रणा पनपती है शारीरिक पुद्धी में आदमी जीता है वो पशू के समान जीता है नहीं दूसरे दर्जे पर है सेल्फ रिलाईएशन आत्मी पुद्धी आध्यात्मी पुद्धी आत्म ग्यान इन फैट वी आर इस्पिरिट सौल पार्ट और पार्सल अप सुप्रीम लॉर्ड हम सभी भगवान के अंश हैं कृशन जी महाराज कह रहे हैं ममेव आंशो जीव लोके जीव भूत हो सनात नहां मन यह सारे अंश आत्मा हैं हम सब हैं अनंत में विख्रे होएं दे धार्नकी हो या बिना दे के हो या सुक्षम शरीर में हो या इस्थूल शरीर में हो या कारण शरीर में हो लेकिन आत्मा हैं तीन शरीरों के पीछे बैठे होई हैं सच्चिदानंद हम भी हैं लेकिन हमारे तीनों शरीर सच्चिदानंद नहीं है ने तो संचित कर्मों का फल कारण सरूपा शरीर सच्चिदानंद है वो भी बहुतिक है कर्म बहुतिक है फिर सुक्षम शरीर है जो मन बुद्धी एंकार और दसों ग्यारों इंद्रियों को लेकि घूमता है हवा में दिखाई नहीं देता भूत प्रेतों की शरीर दिखाई नहीं देते हैं वो सुक्षम शरीर है और यह इस्थूल शरीर है तीसरा तो इस्थूल शरीर के अंदर सुक्षम शरीर भी है और काड़न शरीर भी है और यह तीनों शरीरों के पीछे आत्मा स्वरूप से मन बुद्धी एहिंकार की तल में जाकर के आत्मा सरूप से हम हिर्दे में हिर्दे से अर्जिंतिश्ठती सभी प्राणी मात्र के इर्दे में आत्मा सरूप से भगवान आत्मा में परमात्मा सरूप से भगवान भी विराजते हैं आत्मा सो परमात्मा, आत्मा के अंदर भी परमात्मा एंटर होते हैं, इतनी उनकी शक्ति पावर है। लीखे नमराते काल करो, अट्लांटिक फार्म कैश एंड कैरी रिश्मन हेल।